नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है Krishi and nature में। आप देख रहे हैं नई किस्म जी डब्ल्यू पाँच सौ तेरह है। तो बात करते हैं कि ये कहाँ से निकाली गई किस्म है और क्या पकने की अवधि है, दाना कैसा है, पौधे की लंबाई कैसी है। तो गुजरात सरदार कृषि नगर विश्वविद्यालय द्वारा इसे जारी किया गया था और ए S ए आई सी आर पी नेटवर्क के माध्यम से इस किस्म ने जो है भारत की सर्वश्रेष्ठ दूसरे नंबर की रैंकिंग प्राप्त की है। तो ये किस्म है जो पूरे भारत में लगाई जा सकती है। हमने इसे मालवा रीजन में लगाया है। तीसरी सिंचाई इसमें लगभग हम दे रहे हैं अभी। बालियाँ निकल चुकी है, बालियाँ जो है खुली हुई है। पौधे की लंबाई की बात की जाए तो लगभग 90 सेंटीमीटर इसने हाइट ली है। तो 105 से 117 दिन इसे पकने की अवधि है। तो किसान भाइयों, आपको ये फ़ायदा हो सकता है इसमें कि आपको एक सिंचाई कम देनी पड़ेगी, क्योंकि ये जल्दी पककर तैयार हो जाती है। फुटाव अच्छा है, हमने हमारे खेत पे देखा है, कल्ले शानदार निकले हैं, डंठल जो है मजबूत है, गिरने की कोई संभावना है ही नहीं। अभी इसमें सिंचाई चल रही है। इस तरह का डंठल जो है बना है। पिछले वर्ष भी किसानों ने लगाए थे तो पिचासी कुंटल प्रति हेक्टेयर तक इसका उत्पादन जो है किसानों ने लिया है। तो ये बहुत ही अच्छा उत्पादन है। इस किस्म को आप जी डब्ल्यू तीन सौ बाईस का क्रॉस भी कह सकते हैं या उससे मिलती जुलती हुई किस्म भी कह सकते हैं। इसे जो है कृषि विश्वविद्यालय द्वारा चपाती और बिस्किट के लिए निकाला गया है। तो इसको जो मंडी और में रेट है वो भी अच्छा मिलेगा। तो किसानों को इसमें दो तरफ से फ़ायदे हैं, उत्पादन भी अच्छा मिलेगा, मंडियों में रेट भी मिलेगा। और अभी लगभग हमने इसमें स्प्रे कर दिए हैं। तो मैं आपको स्प्रे की जानकारी देता हूँ कि हमने क्या स्प्रे किया है। इसमें हमने फंगिसाइड में गैलीलियो का यूज़ किया था, साथ ही दो किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से उन्नीस उन्नीस और साथ में थाइमिथाक्सम प्लस लेमड़ा साइलेथ्रिन हमने इसमें मिलाया है। साथ ही हमने जिंक दिया है इसमें और हमने बारी बारी से पच्चीस किलो पचास किलो प्रति बीघे के हिसाब से हमने इसमें दो बार यूरिया सिंचाई के साथ दिया है। तो इस तरह से ये अभी जी डब्ल्यू पाँच सौ तेरह हमारे यहाँ खड़े हैं। बहुत ही शानदार स्थिति है अभी। तो वैरायटी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।